उन भगवान अरह सम्यक संबुद्ध को मेरा नमस्कार है। हमारे पूज्य गुरु भंते जी को भी मैं नमस्कार करता हूँ। श्रद्धावंत उपासक और उपासिकाओं, आज मैं आप लोगों को आर्य उपोसथ के बारे में जानकारी देने वाला हूँ। हमारा देश सत्पुरुषों का देश है। सभी सत्पुरुषों ने उपोसथ की प्रशंसा की है, अनेक तरह से उपोसथ के शुभ परिणाम को बताया है। इसीलिए इस भारत भूमि में बहुत प्राचीन काल से लोग उपोसथ का पालन करते आ रहे हैं और इसके शुभ परिणाम को भी वो पाते हैं, प्राप्त कर लेते हैं। भगवान बुद्ध ने अनेक तरह से उपोसथ करने के बारे में देशना दी है। आज तथागत सम्यक संबुद्ध के परिनिर्वाण को दो हजार छः छः सौ साल हो रहे हैं, यानी ढाई हजार साल बाद आज भी लोग उपोसथ पालन करते हैं। बौद्ध देशों में बहुत सारे उपासक उपासिकाएं अष्टांग uposath शील पालन करते हैं। ये बौद्धों की परंपरा है, परंपरा के अनुसार। लेकिन भारत में आज हम देखते हैं बहुत सारे उपासक उपासिकाओं को उसका सही ज्ञान नहीं है या सही जानकारी न होने से उसका पालन क्यों करना चाहिए और किस तरह से करना चाहिए इसकी जानकारी नहीं है। बहुत सारे लोग आ, इस तरह से मान लेते हैं कि आज मेरा उपोसथ है और उपोसथ के दिन में आ, मुझे सिर्फ खाना खाना नहीं है, या किसी ने बताया होता है कि 12 बजे से पहले खाना खाते हैं, उसके बाद नहीं खाते हैं, तो इतना ही याद होता है। उसके बाद में कहते हैं कि आ, नहीं मैं खाना नहीं खा सकता, मेरा उपोसथ है। लेकिन जो उपोसथ का अर्थ है वो पता नहीं है, जो क्या करना चाहिए वो ज्ञान नहीं होता। इसलिए जो शुभ परिणाम मिलना चाहिए वो हम नहीं पाते हैं। तो आज हम इसी के बारे में थोड़ा सा विस्तार देखेंगे। लेकिन ये उपोसथ क्यों करना चाहिए इसके बारे में भी हम संक्षेप में देखेंगे। उपोसथ एक आचार पद्धति है। तथागत बुद्ध ने जिस तरह से अपना जीवन बिताया है, जिस तरह से वो जीवन जीते हैं, तथागत का श्रावक जो संपूर्ण आश्रयों से, चित्त मलों से निर्मल हुआ है, आश्रयों को क्षय कर अरहंत हुआ है, उन अरहंतों ने जिस तरह से अपना जीवन जिया है, उन, उन अरहंतों का अनुकरण करना ही ये uposath होता है। यानी सत्पुरुषों के आचार पद्धति को ही धारण करने को uposath धारण करना कहते हैं। तो इसीलिए भी उपासकों, आपको ये आचार पद्धति समझ में आनी चाहिए। तो ये क्यों करना चाहिए, इसके ऊपर हम थोड़ा सा गौर करते हैं। भगवान बुद्ध ने uposath के इतने शुभ परिणाम को बताया है कि उसके कोई प्रमाण नहीं है कि उसके कितने फल मिलते हैं। इसीलिए उसको सब काम ददंग कहते हैं uposath, यानी सभी कामनाओं को परिपूर्ण करने की जो विधि है वो आर्य uposath है। इसीलिए आज बहुत सारे लोग कुछ अपनी अपनी एक आकांक्षाएं रखते हैं कि मुझे इस प्रकार की मेरी आशा आकांक्षाएं, ये मेरे सपने पूरे हो, या मेरे जीवन के ये, ये इस, इस प्रकार के भय दूर हो, या मुझे इस इस बातों में सफलता मिले, या ये मेरा कार्य निर्विघ्न बने आदि प्रकार से बहुत सारी कामनाएं हम रखते हुए uposath पालन करते हैं। ये सामान्य लोगों की एक सामान्य एक परंपरा चली आ रही है, किसी न किसी कामना से uposath पालन करते हैं, या उसे यूँ कहें कि आज की भाषा में उपवास कहते हैं। तो भगवान बुद्ध एक दिन शाक्यों के जनपद में जाते हैं और शाक्यों, सभी शाक्य उपासक भगवान के सामने आकर भगवान को अभिवादन करके एक और बैठते हैं। तब वह दिन होता है uposath का दिन, यानी पूर्णिमा का दिन होता है, और भगवान उन शाक्यों को पूछते हैं कि क्या तुम लोगों ने uposath धारण किया है? तब भग, भगवान को वो शाक्य कहते हैं, भगवान हम बहुत कार्यों में बिजी रहने वाले यानी व्यस्त रहने वाले लोग हैं, बहुकामी हैं, और इस नाना कार्यों में व्यस्त रहने के कारण हमें आ, आ, समय नहीं मिलता, इसलिए कभी-कभार हम uposath धारण करते हैं, कभी-कभार नहीं करते हैं। तो भगवान बुद्ध उन शाक्यों को कहते हैं, शाक्यों ये तुम्हारे लिए बहुत बड़ा अलाभ है, यह तुम्हारे लिए बहुत बड़ा अलाभ है, तुम्हारी बहुत बड़ी हानि है कि तुम लोग कभी-कभार uposath धारण करते हो और कभी-कभार uposath धारण नहीं करते हो। ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन भगवान आगे बोलते हैं आ, कि सोचो अगर तुम्हारे आ, साथ रहने वाला कोई साथी अगर एक दिन में एक लाख सुवर्ण कार्षापण यानी कोई धन कमाता हो तो वो अपनी सौ वर्ष की उम्र में कितना धन कमा सकता है? तो भगवान भगवान को कहते हैं कि भगवान, उसकी सौ वर्ष में तो इतनी धन संपत्ति होगी कि वो सभी धनवानों में धनवंत होगा। लेकिन भगवान बुद्ध कहते हैं, वो धन भी एक एक दिन के आर्य uposath के एक छोटे से अंश के बराबर भी नहीं है बोलते। इतनी उस, उसकी सौ वर्ष की जो जितनी भी धन संपदाएँ हैं, वो धन संपदाएँ जो उसको इस प्रकार के पंचकाम गुणों से युक्त सुख देती हैं, वो सारे सुख संपदाएँ, वो सारा धन भी एक आ, उस एक दिन के आर्य uposath के सोलहवें भाग के एक अंश के बराबर भी नहीं है बोलते। इसलिए भी भगवान बुद्ध कहते हैं, अगर तुम लोगों को सही मायने में सुख प्रिय है, शांति प्रिय है, अगर आप लोगों को लगता है कि मैं दुर्गति से मुक्त हूँ, अगर आप लोगों को दुख का भय लगता है तो uposath पालन करना चाहिए। और ऐसा कभी नहीं करना चाहिए कि कभी करना चाहिए कभी नहीं। तो वे लोग संवेग को प्राप्त होकर सभी लोग uposath धारण करने वाले लोग बनते हैं। तो इस भगवान के उपदेश में हम ये समझते हैं कि uposath का पालन करना मतलब एक दिन का एक दिन का uposath होता है, मगर हम जो कमाते हैं उसके बदले में जो जिस आ, जिस माध्यम से हमें सुख मिलता है, जैसे कि कोई धन हो, जो कोई भी जिस किसी प्रकार का ऐश्वर्य हो, वो हम इतने प्रमाण में कमाते हैं कि उसके बदले उसके भौतिक चीज़ों में किसी प्रमाण में तुलना नहीं की जा सकती। इसलिए भी कोई व्यक्ति ऐसा कहे कि नहीं मुझे आ, आज uposath का दिन है लेकिन मैं आज uposath धारण नहीं कर सकता, मैं बहुत बिजी हूँ, बहुत काम है, तो वो अपने आप में वो अपने बहुत बड़े लाभ को एक छोटे से लाभ के लिए अपने हानि करता है। आज हम भारत में देखते हैं, विशेष करके हमारे महाराष्ट्र में बहुत सारे महिलाएँ महिलाएँ ज़्यादा से ज़्यादा uposath पालन करती हैं। पुरुष लोग uposath का पालन उतने उतना नहीं करते। बहुत कम लोग होते हैं जो हमेशा बुद्ध विहार में आने से, धर्म श्रवण करने से, uposath का महत्व समझने से कुछ लोग uposath पालन करते हैं, लेकिन अधिकांश लोग तो पुरुष लोग uposath पालन नहीं करते। क्योंकि जैसे कोई हाँ कोई पुरुष व्यक्ति दिन भर कोई काम करता है तो उसे उसे पता होता है कि दिन भर की कमाई में मुझे इतने पैसे मिलेंगे, इतना लाभ मिलेगा, इसलिए वो आ, सारा काम धाम छोड़ के या सारे अपने काम छोटे छोटे काम को पूरा करके उस काम के लिए जाता है, क्योंकि उसे पता होता है मुझे इससे इतना लाभ है।
लेकिन अगर आर्य उपोसथ के पालन से मिलने वाला जो लाभ है, उस लाभ को न जानने के कारण उसको बहुत गौण समझता है, अरे ये तो बहुत छोटी सी एक फॉर्मेलिटीज़ है या या छोटी सी बात है, लेकिन मुझे तो अपना जीवन जीने के लिए, अपना परिवार संभालने के लिए, या यूँ कहें कि हमारे परिवार को सुखी बनाने के लिए ये तो मुझे करना ही पड़ता है। तो अपना परिवार सुखी बनाना चाहता है इस आ, कुछ आ, मात्रा में धन अर्जन करके, लेकिन भगवान बुद्ध ने कहा है कि सही मात्रा में कोई व्यक्ति अगर अपने परिवार को या अपने जीवन को भी सुखी बना सकता है, वो एक कुशल कर्म से, पुण्य कर्म से। क्योंकि हमें जो कुछ भी मिलता है, चाहे वो जिस किसी प्रकार का धन हो, चाहे जिस किसी प्रकार का सुख हो, वो हमारे पुण्य से ही मिलता है, कुशल कर्म से ही मिलता है। इसीलिए भी हमें यह समझना चाहिए कि मैं सुखी बनूं, सुखी बनूंगा या सुख का अनुभव करूंगा तो ये मैं मेरे ही द्वारा किए हुए कुशल कर्म से। इसलिए भी मुझे उपोसथ का पालन करना चाहिए, ऐसा समझना चाहिए। भगवान के समय में भी अनेक तरह के उपोसथ किए जाते थे। तो आ, भगवान बुद्ध के हो आ, रहने के बाद भी और न रहने के बाद भी लोग उपोसथ पा, का पालन करते, किसी जिस किसी परंपरा के अनुसार उपोसथ का पालन करते आ ही रहे थे। तो उसी परंपरा के अनुसार एक दिन विशाखा भी उपोसथ धारण करती है और उपोसथ के दिन में, पूर्णिमा के दिन में दोपहर के समय में भगवान के पास श्रावस्ती में जाती है और भगवान को अभिवादन कर एक और बैठते हैं और भगवान एक और बैठे विशाखा को भगवान कहते हैं, विशाखा, इस दोपहर के समय में भरे दिन में कहाँ से आ रही हो? तो विशाखा कहती है, भगवान आज उपोसथ दिन है और मैंने उपोसथ धारण किया है और इसीलिए भगवान के दर्शन हेतु आई हूँ। तब भगवान उस विशाखा को कहते हैं, विशाखे, उपोसथ तीन तरह के होते हैं। एक होता है गोपाल उपोसथ। क्या होता है गोपाल उपोसथ? जैसे कोई ग्वाला यानी चर गाय को चराने वाला आ, किसी स्वामी के पास, गायों का स्वामी है, उसके पास जाकर वो गाय लेता है और किसी भूमि प्रदेश में उस गाँव गायों को चराता है। तो वो सोचता है कि आज मैंने इस इस प्रदेश में गायों को चराया था, आज मैं इस प्रदेश में उनको चराऊंगा, इस इस जगह पर पानी पिलाऊंगा। इस तरह से वो सोचता सोचता रहता है और इसी प्रकार सोचकर उसी प्रकार के प्रदेश में गायों को चराकर पानी पिलाकर फिर अपने स्वामी को वो गाय लौटा देता है।
तो कोई कोई व्यक्ति आ, किसी uposath के दिन में uposath धारण करता है और सोचता है कि मैंने आज आ, आज मैंने uposath धारण किया है तो आज मैं क्या खाना चाहिए, क्या खाऊं। तो हमारे भारत में ऐसी बहुत सारी मान्यताएं हैं कि uposath के दिन में ये ये खाते हैं, जैसे कोई साबूदाना हो, कुछ छोटे गांव के लोग हैं गुड़ और कोई मूंगफली खाते हैं, या कुछ कुछ तरह से खाने में जो सम्मत बातें हैं। तो वो सोचता है कि मैंने आज ये खाया, अभी ये खाऊंगा, ये खाया, ये खाऊंगा। उसी प्रकार उस खाने के प्रति ही अपना चित्त लगाकर अपना वो दिन बिताता है। तो भगवान बुद्ध कहते हैं ये गोपाल uposath है, वो इतना महत्व फलदायी नहीं बनता। और सामान्य रूप से हम ये हमारे भारत में, विशेषकर हमारे महाराष्ट्र में ऐसा देखा जाता है कि बहुत सारे समाज के लोग, चाहे कुछ हिंदू हो, चाहे मुस्लिम हो, या बौद्ध लोग भी जिनको जिनको अभी धर्म का आकलन न हो, लेकिन मतलब छोटे गांव में रहने वाले लोग, उनको इतना उसका ज्ञान न होने से जो परंपरा के अनुसार जो आती है तो ज़्यादातर वो गोपाल uposath का ही पालन करते हैं। ये uposath उतना महत्वफलदायी नहीं होता और ये बहुत लंबे समय से हमारे समाज में दिखाई देता है। भगवान बुद्ध आगे कहते हैं विशाखे, दूसरा uposath होता है निगंठ uposath। निगंठ यानी एक श्रमण परंपरा है। वह श्रमण परंपरा में इस प्रकार वो अपने श्रावकों को कहते हैं कि हे पुरुष, तो यहाँ आओ और एक योजन के अंतराल में जितने भी प्राणी हैं उनके प्रति हिंसा का भाव त्याग दो। दंड जो भी हाथ से दंड से या शस्त्र से प्रहार करने का त्याग करो। और एक योजन जैसे चाहे पूर्व दिशा हो, दक्षिण हो, पश्चिम या उत्तर दिशा, एक योजन के अंतराल में जितने भी प्राणी हैं उनके प्रति का जो हिंसा भाव है या उनको कष्ट पहुंचाने का भाव है उसको त्याग दो, अहिंसा से अहिंसा का आचरण करो। लेकिन एक योजन के बाद के सत्वों के बारे में ऐसा कुछ कहते नहीं। और आगे कहते हैं जिस दिन में uposath का दिन होता है, ये uposath का दिन ये चांद को ही यानी चंद्रमा को ही मूल करके क्यों कहा जाता है? क्योंकि जैसे सूरज है, सूरज से हमें दिन, सूरज उगने से दिन हुआ करके समझ में आता है, लेकिन वो दिन आ, कितने कम हुए कितने ज़्यादा हुए नहीं समझ सकते, क्योंकि वो हर दिन में उतना ही परिपूर्ण रूप से उगता है। लेकिन चंद्रमा पूर्णिमा के दिन जिस तरह से वो परिपूर्ण रूप में होता है, तो उसी प्रकार वो उसे अगले दिन या एक सप्ताह के अंतर्गत में एक छोटा छोटा थोड़ा थोड़े प्रमाण में कम होते जाता है। तो उस सात दिन या आठवें दिन में एक अष्टमी आती है, तो वो कम होने के इसमें कृष्ण पक्ष की ये अष्टमी कहते हैं। और।
धीरे धीरे कम होते होते जब पूर्ण रूप से दिखाई नहीं देता चाँद, उसको अमावस्या कहते हैं, अमावस कहते हैं। तो ये प्रति दिखाई देता है दिन इतने कम हुए, इतने ज़्यादा हुए। तो इस तरह से जो चंद्रमा की आभा जो कम होते जाती है वो कृष्ण पक्ष यानी काला पक्ष बोलते हैं, उपोषध बोलते हैं। और जो चंद्रमा की आभा बढ़ते हुए जाती है तो वो शुक्ल पक्ष में आती है। तो ये महीनों में चार दिन होते हैं जिसे उपोषध करते हैं। तो उसी प्रकार वो निगंठ लोग भी उपोषध के दिन में अपने श्रावकों को बुलाते हैं और कहते हैं कि हे पुरुष, इस प्रकार के अपने सारे वस्त्रों को त्याग दो और इस प्रकार से सोचो कि मेरा इस संसार में कोई नहीं है, ना मैं किसी का हूँ, ना कोई आ, कोई व्यक्ति मेरा मेरा कुछ है। तो इस प्रकार सर्वतः त्यागी बना हुआ आ, बने बने हुए की तरह सोचो करके वो बत, बताते हैं। लेकिन इस तरह की वाणी से तो आ, स्वयं भी असत्य वचन उसमें होता है। जैसे कि स्वयं को भी पता है कि यार ये मेरे माता पिता है, ये मेरे पुत्र है, ये मेरी पत्नी है, ये मेरे ज्ञात रिश्तेदार है और उनका भी मैं इस प्रकार का भाई हूँ, पिता हूँ, पति हूँ, जिस प्रकार का रिलेशन होता है जो भी है वो उनको भी पता होता है। लेकिन वो इस तरह से वो सोच सोच कर उस प्रकार के वाणी से अधिष्ठान करते हैं। तो एक प्रकार जिस उपोषध के दिन में सत्य में स्थित होना होता है और उसी दिन में वो असत्य वाणी बोलते हैं। और भगवान बुद्ध कहते हैं कि वे श्रमण परंपरा के लोग फिर अगले दिन में न दी हुई चीज़ को भी ग्रहण करते हैं भोजन के रूप में। तो इस तरह से जहाँ ले दिया हुआ ही ग्रहण करना यानी चोरी करने से विरत रहना उस दिन में अच्छा होता है, लेकिन उसी दिन में न दी हुई चीज़ का ग्रहण करते हैं। इस तरह से अनेक तरह से चित्त को क्लिष्ट बनाते हुए ही या अपने कर्म को निर्मल बनाने की बजाय अशुद्ध बनाने की ओर ही उसका झुका होता है। इसलिए भी वह उपोषध बहुत महत्वफलदायी नहीं होता या बहुत अच्छा शुभ परिणाम देने वाला नहीं होता। आज बहुत सारे लोग अनेक देवताओं को उद्देश्य कर, जैसे हमारे भारत में कुछ जैसे सात सब एक सप्ताह के अंतर्गत जो जो वार आता है उस जैसे सोमवार है, मंगलवार है आदि आदि, तो एक एक देवताओं को चुनकर एक एक वार को उप, uposath कर रहा हूँ या उपवास कर रहा हूँ, इस प्रकार से अधिष्ठान करते हैं।
इस प्रकार से किसी को उद्देश्य कर या किसी देवताओं को उद्देश्य कर uposath करके उस देवताओं का सम्मान कर करके हुए पूजा करते हुए uposath पालन करते हैं और सोचते हैं कि ये ये मेरी पीड़ाएं दूर हो जाए। मैं ऐसा नहीं कहता कि वो शत प्रतिशत उसमें कुछ नहीं है, लेकिन उसे उसमें से जो कुछ जितना मिलता है उसे सौ गुना अधिक आपको उसके बदले में देना पड़ता है। ये बात आपको आ, मतलब बहुत सूक्ष्म होने से समझने में थोड़ी कठिन है, लेकिन बात ऐसी है कि अगर किसी के अनुकंपा से अगर कुछ मिलता है तो उसके बदले में इस लोक में हो चाहे परलोक में हो, उसके बदले में बहुत कुछ आ, आपको देना पड़ता है। इसलिए भी आ, इस तरह के uposath पालन करने वाले लोग भी हम देखते हैं और इससे बहुत सारे आ, कुछ लोगों को सुखी बनते हुए भी देखते हैं, कुछ लोगों की कोई कामना पूरी न होती हुई भी देखते हैं। तो आ, इस तरह के uposath भी बहुत लाभदायी नहीं होते। लेकिन भगवान बुद्ध तीसरे uposath के बारे में बोलते हैं कि विशाखे तीसरा uposath है आर्य uposath. तो भगवान विशाखा को कहते हैं, विशाखे जैसे कोई आ, किसी उपक्रम से किसी आ, शीशे को आ, साफ किया जाता है, शीशा जो भी आ, शीशा हो उसे किसी उपक्रम से साफ किया जाता है, जैसे कोई पानी हो, कोई वस्त्र हो या कोई पुरुष व्यक्ति का कोई जिस तरह से एक कृति किया करते हुए वो इसी को साफ किया करते हैं। तो भगवान बुद्ध कहते हैं उसी उपक्रम के उपक्रम की तरह ही, उपक्रम से ही हमारे चित्त को भी निर्मल किया जाता है। हमारे चित्त में भी जो कुछ भी मल है यानी क्लेश है, चाहे वो काम संबंधित हो, चाहे द्वेष संबंधित हो, चाहे आलस्य संबंधित हो, चाहे जिस प्रकार के, चाहे क्रोध हो, मोह माया हो आदि आदि, जितने भी क्लेश है, उपक्लेश हैं, तो वो उपक्लेश भी उपक्रम से ही निर्मल किए जाते हैं। तो कोई व्यक्ति uposath के दिन में भगवान बुद्ध की भगवान बुद्ध के प्रति बहुत श्रद्धा उत्पन्न कर भगवान बुद्ध को, तथागत को स्मरण करता है। भगवान बुद्ध को स्मरण करना यानी भगवान के मात्र काया को स्मरण करना नहीं, भगवान में जो बोधि है, गुण है, उनको स्मरण करना। वैसे भगवान को भी स्मरण किया तो उसमें कुछ बुराई नहीं है, क्योंकि भगवान के जो भी रूप काया है वो भी अचिंतनीय है। उनके रूप काया में भी इतने गुण है, इतने सद्गुण है कि सोच नहीं सकते। बत्तीस महापुरुष लक्षण है और अस्सी उपव्यंजन यानी उपलक्षणों के संपन्न ये शरीर काया है। तो भगवान को उस तरह से भी स्मरण किया तब भी बहुत अच्छा है, लेकिन भगवान के गुणों को स्मरण करना चाहिए। तो भगवान के गुणों को कोई व्यक्ति इस तरह से स्मरण करता है जैसे कि भगवान हमारे अरहंत है, सम्यक संबुद्ध है, विद्याचरण संपन्न है, सुगत है, लोकविदु है, अनुत्तर पुरुष धम्म सारथी है, सत्था देव मनुष्यानंद देवता मनुष्यों की शास्ता है, बुद्ध है, भगवान है। इस तरह से भगवान के गुणों को स्मरण करते हैं, करते हुए भगवान के गुणों को बहुत श्रद्धा से अनुस्मरण करता है तो भगवान बुद्ध कहते हैं कि उस प्रकार के गुणों को स्मरण करते हुए उसकी श्रद्धा और दृढ़ बनती है, तथागत के ऊपर उसकी श्रद्धा स्थिर बनती है और उस श्रद्धा से, उस श्रद्धा से उसका हृदय बहुत आ, उसके हृदय में प्रमोद भाव उत्पन्न होता है, प्रमोदित भाव उत्पन्न होता है और वो प्रमुदित भाव उसको प्रीति उत्पन्न करता है और वो प्रीति उसको उसके शरीर और चित्त को बहुत शांत प्रशब्द बनाती है और ये प्रशब्दी उसको सुख अनुभव करती है और ये सुख एकाग्रता की ओर जाता है। और इस तरह से एकाग्र हुए मन में जो कुछ भी जो उपक्लेश है वो उपक्लेश शांत होते हैं या प्रहीन हो जाते हैं। तो भगवान बुद्ध कहते हैं इस प्रकार से जो तथागत को अनुस्मरण करते हुए उपोसथ पालन करता है तो भगवान बुद्ध कहते हैं कि वह व्यक्ति भगवान के साथ, भगवान के साथ रहने वाला बनता है। और भगवान बुद्ध कहते हैं अयं उच्यते विशाखे आर्य सावको ब्रह्म उपोसथं उपवसति। तो इस प्रकार का उपोसथ धारण करने वाला व्यक्ति ब्रह्म उपोसथ धारण करता है, यानी तथागत, यानी सर्वश्रेष्ठ रूपी तथागत को ही ब्रह्म कहते हैं। तो इस प्रकार का उपोसथ धारण करने वाला व्यक्ति ब्रह्म उपोसथ धारण करता है। तो भगवान बुद्ध कहते हैं कि इस प्रकार उपोसथ धारण करने वाला व्यक्ति ब्रह्मणा सद्दिंग संवसति, यानी तथागत के साथ रहने वाला बनता है। ब्रह्मन चस आरभं चित्तं पसीदति, इस प्रकार तथागत के प्रति ही तथागत को उद्देश्य कर ही चित्त उसका बहुत श्रद्धावान बनता है। और इस प्रकार के श्रद्धायुक्त मन से श्रद्धा उत्पन्न होने के बाद प्रीति उत्पन्न होती है और वो प्रीति प्रीति मन से जितने भी क्लेश है वो सारे प्रहीन हो जाते हैं। ये चित्त से उपक्लेशा ते पहीयन्ति, जो कुछ भी चित्त के उपक्लेश है वो प्रहान हो जाते हैं। तो उसी प्रकार भगवान बुद्ध आगे बोलते हैं, कोई आर्य श्रावक धर्म का अनुस्मरण करता है कि धर्म, भगवान का धर्म सुआख्यात है, भगवान का धर्म सांदृष्टिक अकालिक है, यानी भूत भविष्य और वर्तमान काल में भी समान रूप से परिणाम देने वाला है। यही बस्सी को, यानी हम जो कुछ भी हम उस धारण करते हैं तो उसका प्रतिफल भी देख सकते हैं, ऐसी कहने की योग्यता रखने वाला है। ओपनायिको, यानी हमें क्रम से हमें उत्तरित और निब्बान की ओर ले जाने वाला है। और पच्चतंग वेदितब्बो विन्युहित, यानी विज्ञजनों द्वारा अपने चित्त तथा शरीर के ऊपर अनुभव के स्तर पर ज्ञा ज्ञात करने योग्य है। तो इस प्रकार धर्म के गुणों को स्मरण करता है तो भगवान बुद्ध कहते हैं कि वो धम्म uposath धम्म uposath धारण करने वाला व्यक्ति बनता है। तो इस प्रकार धम्म uposath धारण करने वाला व्यक्ति धर्म के साथ रहने वाला बनता है। धर्म के साथ धर्म से, धर्म के प्रति ही उसकी श्रद्धा उत्पन्न होती है और उस श्रद्धा से ही चित्त के जितने भी उपक्लेश है वो उपक्लेश प्रहीन हो जाते हैं। तो इस प्रकार से भी भगवान बुद्ध कहते हैं कि उपक्रम से ही आ, जैसे चित्त निर्मल होता है तो ये इस प्रकार के uposath से चित्त उपक्लेश प्रहीन हो जाते हैं। जैसे हमारी काया को हम शुद्ध करते हैं, जैसे पानी है, कोई जो भी उबटन है उसे हम शरीर को मलते हुए शरीर शुद्ध करते हैं, उसी प्रकार ये चित्त भी उपक्रम से परिशुद्ध होता है। भगवान आगे कहते हैं कोई आर्य श्रावक श्रावक संघ, जो तथागत का श्रावक संघ है, उनका अनुस्मरण करता है uposath के दिन। तो भगवान का श्रावक संघ ऐसा है जो सुपटिपन्न है, उजुपटिपन्न है, न्याय पटिपन्न है, सामिज पटिपन्न है और अट्टपुरुष पुद्गल है। इस प्रकार से जो संघ के जो गुण हैं उन संघ के गुणों को स्मरण करता है। तो इस प्रकार संघ के गुणों को स्मरण करता हुआ व्यक्ति भगवान बुद्ध कहते हैं वो संघ uposath यानी संघ uposath धारण करने वाला बनता है। इस प्रकार संघ के परिपूर्ण गुणों को स्मरण करते हुए uposath धारण करने वाला यानी संघानुसति के साथ अपना uposath धारण करने वाला व्यक्ति संघ के प्रति बहुत श्रद्धावान बनता है और ये श्रद्धा उसके चित्त को निर्मल बनाती है। भगवान बुद्ध कहते हैं जैसे अपना वस्त्र वस्त्र हम किसी उपक्रम से शुद्ध करते हैं, वैसे ही हमारा आ, ये uposath हमारे चित्त को निर्मल बनाता है, पवित्र बनाता है। भगवान आगे कहते हैं कोई आ, कोई आर्य श्रावक अपने शील को अनुस्मरण, शील का अनुस्मरण करता है, यानी शीलानुस्मृति करते हुए uposath धारण करता है कि आपने जो भी शील धारण करते हैं, चाहे वो पंचशील हो, अष्टशील हो, तो उन शीलों शीलों को अनुस्मरण इस प्रकार करता है कि मैंने जिस समय से ये शील ग्रहण किया है उस समय से ये शील अखंडित है, उसमें कोई खंड नहीं है, कोई छिद्र नहीं है, कोई उसमें उसमें से कोई क्लेश या उसमें कोई अकुशल आ जाए ऐसा कोई छेद नहीं है, कोई दाग नहीं है कि यानी निष्कलंक है, निर्मल है, पवित्र है, यानी शुद्ध रूप में है। और विज्ञजनों यानी सत्पुरुषों द्वारा प्रशंसित जो है और समाधि संवत्तनिक यानी समाधि की समाधि की सम्मा समाधि को बढ़ाने के लिए अनुकूल बनाने वाला शील। इस प्रकार शील के गुणों को अनुस्मरण करते हुए आ, बहुत श्रद्धा उत्पन्न करता है, बहुत प्रीति उत्पन्न करता है और प्रीति प्रमोद से ही वो अपने चित्त और शरीर प्रशब्द उसका होता है और ये प्रशब्द ही उसको समाधि की ओर ले जाते हैं। और इस क्रम से उसके चित्त के जितने भी उपक्लेश है वो उपक्लेश प्रहीन हो जाते हैं। तो इसी प्रकार भगवान बुद्ध कहते हैं आ, कोई हम जिस प्रकार से कोई दर्पण हो तो हम किसी उपक्रम से शुद्ध करते हैं, उसी क्रम से आ, हम कोई व्यक्ति संग uposath करते शील uposath करते हुए भी अपने चित्त उपक्लेशों को प्रहीन करता है। कोई व्यक्ति, कोई आर्य श्रावक, कोई व्यक्ति का मतलब हो यहाँ आर्य श्रावक के बारे में है, जो तीन रत्नों को शरण गया हुआ नित्यशील का पालन करने वाला व्यक्ति, उसको या तथागत के धर्म को अवबोध से जानने वाला, उसका आर्य श्रावक कहते हैं। तो कोई आर्य श्रावक व्यक्ति इस प्रकार देवताओं का अनुस्मरण करते हैं, उसको देवतानुसति भी कहते हैं। तो देवताओं का अनुस्मरण किस प्रकार करता है कि इस संसार में चातु महाराजिक देवता हैं, जितने भी देवता लोग हैं, तो जिस श्रद्धा के श्रद्धा के अनुसार या श्रद्धा के बल से या श्रद्धा से युक्त होने से इस मनुष्य लोक से च्युत होकर उस देवता लोक में यानी चातु महाराज देवलोक में उत्पन्न हुए हैं, उसी श्रद्धा से श्रद्धा गुणों से युक्त मैं भी हूँ। जिस तरह से मैं श्रद्धा गुणों से युक्त हूँ, उसी प्रकार वे भी देवता थे, वे भी देवता मनुष्य लोक में थे और वहाँ पर जाने के बाद भी हैं। तो उसी प्रकार जिस शील गुणों के शील गुणों के अनुसार या शील गुणों से युक्त होकर वे देवता मनुष्य लोक से उस चातु महाराजिक देवता लोक में गए, तो उसी शील गुणों से युक्त मैं भी हूँ, जैसे मैं हूँ वैसी प्रकार वो देवता हैं। तो उसी प्रकार श्रुत गुण है, त्याग गुण यानी दान है और प्रज्ञा, ये पांच सेख बल यानी देवताओं के ये पांच धर्म होते हैं, श्रद्धा, शील, श्रुत, त्याग और प्रज्ञा, ये पांच गुण जैसे उन देवताओं ने देवताओं में थे कि जिस इन सेख धर्मों के कारण उस देवता लोक में उत्पन्न हुए, उसी प्रकार के सेख धर्म ये श्रद्धा, शील, श्रुत, त्याग, प्रज्ञा मुझ में भी है, जैसे मुझ में है जैसे उसमें भी है। इस प्रकार देवताओं के गुणों का अनुस्मरण करते हुए आ, वो uposath देवतानुसति के साथ uposath धारण करते हैं। तो भगवान बुद्ध कहते हैं उसे वो, वो देवता uposath धारण करने वाले लोग बनते हैं। तो इस प्रकार के अनुस्मरण से भी, देवतानुसति भावना से भी, अनुस्मरण से भी आ, उनके चित्त के जो उपक्लेश है वो उपक्लेश प्रहीन हो जाते हैं। तो भगवान बुद्ध कहते हैं इस प्रकार से भी कोई व्यक्ति उपक्रम से आ, अपने चित्त को निर्मल बनाता है। जैसे कोई सुनार किसी सोने, सोने को तपा तपा कर या किस प्रकार के उपक्रम से उसके ठोक ठाक कर जैसे शुद्ध बनाता है, तो उस उपक्रम की तरह ही कोई व्यक्ति अपने चित्त को निर्मल बनाता है। भगवान बुद्ध आगे कहते हैं, विशाखे, कोई आर्य श्रावक इस प्रकार आ, सोच सोच कर अष्टांग uposath शील धारण करता है, यानी अरहंत लोग, अरहंत लोग जिस तरह से जीवन जीते हैं, उन जी, शील गुणों से युक्त जीवन जीते हैं, उनके शील गुणों को स्मरण करते हुए, उनके आठ शील अंग को अपने जीवन में भी धारण करते हुए uposath धारण करते हैं, उसे अष्टांग uposath कहते हैं। तो <clears throat> वो ये अष्टांग uposath इस तरह से धारण करना चाहिए। कोई व्यक्ति इस तरह से ये अष्टांग uposath धारण करता है कि ये अरहंत जन, ये बहुत ध्यान से सुनना चाहिए, क्योंकि हमारे राज्य में बहुत सारे लोग अष्टांग uposath शील पालन करते हैं, तो उनको ये बात समझनी चाहिए। तो ये एक शील इस तरह से धारण करना चाहिए। कैसे कि अरहंत जन सदा करित, सदा के लिए, अरहंत जन अपने जीवन में सदा के लिए जीव हिंसा से विरत रहते हैं, जीव हिंसा से दूर रहते हैं। मैं भी आज के दिन जीव हिंसा से विरत रहने की शिक्षा ग्रहण करता हूँ और इस प्रकार की जीव हिंसा से विरत रहने की शिक्षा ग्रहण करने से आ, मैं उन अरहंतों का अनुकरण करने वाला बनूंगा और इस प्रकार का अनुकरण करने से करते हुए मैं अपना uposath भी परिपूर्ण करूंगा या मेरा uposath भी धा, आ, मैं धारण करूंगा या परिपूर्ण करूंगा। इस प्रकार से एक शील को पाल धारण करना चाहिए। उसी प्रकार दूसरा शील है, जैसे अरहंत जन सदा के लिए आ, न दी हुई चीज़ को लेने से विरत रहते हैं, दूर रहते हैं और दिए हुए का ही स्वीकार करते हैं, उसी की आशा करते हैं। तो मैं भी आज इस uposath के दिन में, चाहे वो पूर्णिमा हो, अमावस हो, चाहे अष्टमी हो, इस uposath के दिन में मैं भी इस दिन और इस रात के समय में मैं, मैं भी न दी हुई चीज़ लेने से विरत रहने की शिक्षा ग्रहण करूंगा। इस प्रकार की शिक्षा ग्रहण करने से मैं उन अरहंतों का अनुकरण करने वाला बनूंगा और इस प्रकार उनका अनुकरण करता हुआ मेरा uposath परिपूर्ण करूंगा, परिपूर्ण होगा। इस प्रकार वो अधिष्ठान करते हुए, इस प्रकार प्रतिज्ञा कर लेते हुए वो शील ग्रहण करता है।
तो तीसरा शील इस प्रकार है, कोई व्यक्ति जैसे अरहंत जन सदा के लिए अब्रह्मचर्य से विरत होकर ब्रह्मचर्य का जीवन जीते हैं। मैं भी आज के इस uposath के दिन और इस रात के समय में मैं परिपूर्णतः अब्रह्मचर्य से विरत होकर पूर्णतः ब्रह्मचर्य का पालन करूँगा। यानी उस दिन में मैथुन धर्म का सेवन नहीं करूँगा, काम सेवन नहीं करूँगा। इस प्रकार से पूर्णतः अधिष्ठान करते हुए आ, उस अरहंत के गुणों को स्मरण करता है कि ये अरहंतों का गुण आज के दिन मैं भी धारण करूँगा। इस प्रकार के अरहंतों के गुणों को मैं धारण करता हुआ उनका अनुकरण करने वाला बनूँगा और इस प्रकार का अनुकरण करते हुए मैं अपना ये uposath परिपूर्ण करूँगा। तो इस प्रकार से वो तीसरा शील पालन करता है। उसी प्रकार चौथा अंग होता है अष्टांग uposath शील में से कि अरहंत जन सदा के लिए असत्य बोलने से विरत रहते हैं, दूर रहते हैं। तो मैं भी आज के इस uposath के दिन में असत्य बोलने से विरत रहने की शिक्षा ग्रहण करूँगा। इस प्रकार शिक्षा ग्रहण करता हुआ मैं उन अरहंतों का अनुकरण करने वाला बनूँगा और इस प्रकार अनुकरण करता हुआ मैं ये uposath परिपूर्ण करूँगा। उसी प्रकार ये अरहंत जन अपने जीवन में सदा के लिए, यानी एक दो दिन के लिए नहीं, सदा के लिए जो जितने भी नशीली द्रव्य हैं उसका सेवन करने से दूर रहते हैं, उसे उसे विरत रहते हैं। तो मैं भी इस आज के uposath के दिन और इस दिन और रात के समय में परिपूर्ण रूप में इस नशीली द्रव्य का सेवन करने से विरत रहने की शिक्षा ग्रहण करता हूँ। इस प्रकार की शिक्षा ग्रहण करने से मैं उन अरहंतों का अनुकरण करने वाला बनूँगा और इस प्रकार अनुकरण करता हुआ मैं ये मेरा uposath शील परिपूर्ण करूँगा, धारण करूँगा। इस प्रकार वह व्यक्ति अधिष्ठान करता है, ये शील ग्रहण करता है। छठवां अंग है, छठवां शील इस प्रकार है कि अरहंत जन सदा के लिए, सदा के लिए विकाल भोजन, विकाल भोजन यानी दोपहर के 12 बजे के बाद जो कुछ भी खाद्य पदार्थ है उसे सेवन करने से यानी भोजन करने से विरत रहना, विरत रहना, तो ये शील है। तो अरहंत जन सदा के लिए विरत रहते हैं। तो मैं भी आज के इस uposath के दिन में इस पूरे सुबह से लेकर शाम तक, रात तक और रात से लेकर सुबह यानी साढ़े पाँच बजे तक ये समय होता है uposath का पालन करने का। तो इस कार्य का इस एक दिन परिपूर्ण दिन में मैं भी विकाल भोजन से विरत रहूँगा। इस प्रकार शिक्षा ग्रहण करते हुए मैं उन अरहंतों का अनुकरण करने वाला बनूँगा और उन अरहंतों के अनुकरण करते हुए मैं ये मेरा uposath शील परिपूर्ण करूँगा, परिपूर्ण होगा। तो इस प्रकार वो अधिष्ठान करता है।
इस शील के बारे में मैं थोड़ा सा और विस्तार बताऊंगा, क्योंकि ये मेरे कुछ उपासकों ने मुझे प्रश्न पूछा था कि शाम के समय में कुछ हम ये पी सकते हैं क्या, ये खा सकते हैं क्या। तो जितने भी फलों के जो रस है वो हम शाम के समय में ले सकते हैं। बारह बजे के बाद में भोजन में आने वाली कोई भी चीज़ नहीं ले सकते। और सुबह साढ़े पाँच बजे से बारह बजे के समय में हम एक दो बार भी खाना खा सकते हैं। किसी को भूख बहुत लगती है तो तीन बार खाएं तो भी कोई आ, समस्या नहीं है, लेकिन बारह के बाद नहीं खाते, क्योंकि यह यही आरंतों की परंपरा है। और शाम के समय में किसी को कोई लगता है कि आ, मुझे बहुत भूख की पीड़ा हो रही है, तो वो चतुर्मधुर नाम का एक चार मधुर पदार्थों से इन हमारे भारत में पंच मधुर मिलता है, तो वो भी खा सकते हैं थोड़ा सा, जो अपनी पीड़ाओं को कम करने के लिए। या थोड़ा सा गुड़ खा सकते हैं या अपने भूख की पीड़ाओं को कम करने के लिए। तो जिन जिन लोगों ने मुझे ये प्रश्न पूछा था कि ये खा सकते हैं, तो इसका ये उत्तर है, तो ये समझना चाहिए। और आ, कोई कोई कहता है कि मैं थोड़ा सा खाऊं या थोड़ा सा नाश्ते की तरह खाऊं तो चलेगा, ये ऐसा बिल्कुल आ, नहीं करना चाहिए। अगर हम ऐसा करते हैं तो ये जो अरहंतों की जो जीवनचर्या है जिसको हम अनुकरण करते हैं, वो अनुकरण खंडित होता है। लेकिन ऐसा भी नहीं है कि अगर आपने सुबह से लेकर शाम छः बजे तक का खा मतलब खाना नहीं खाया, मतलब विकाल भोजन से विरत रहकर अष्टांग uposath पालन किया, तो आपको ये आधा uposath मिलता है। लेकिन छः बजे के बाद कोई व्यक्ति आहार ग्रहण करता है, uposath टूट जाता है। लेकिन किसी व्यक्ति को याद नहीं होता, इसलिए सुबह तो नहीं करता, लेकिन शाम के समय में अष्टांग uposath धारण करता है, तो सुबह साढ़े पाँच छः बजे तक, तो वह व्यक्ति भी उपोसथधारी ही व्यक्ति बनता है, लेकिन उसको पुण्य मिलता है अर्ध uposath का। अर्ध uposath का भी बहुत पुण्य है, महत् फलदाय, महत् फल मिलता है। आ, इसके लिए बारे में बहुत सारे जानकारियाँ हैं, उदाहरण भी है, समय बहुत कम है, लेकिन संक्षेप में बताऊंगा। आपने कभी सुरुचि जातक पढ़ी हो या सुरुचि जातक के बारे में आ, पता है, तो उसमें भी अर्ध uposath के शुभ परिणाम को बताया है। और एक अनाथपिंडक का एक दास था, आ, उसने भी अर्ध uposath शील पालन से भूमट्ट देवता लोक में जन्म ग्रहण किया था। आ, उसको भी आपने शायद मेरे पहले किसी प्रवचन में सुना होगा। तो ये अर्ध uposath, अर्ध uposath का पुण्य मिलता है, वो भी बहुत बड़ा लाभ होता है, बहुत बड़ा विपाक देने वाला होता है। तो सातवां शील होता है अरहंत जन सदा के लिए, यानी नृत्य, गीत, वाद्य या विसुक दर्शन। विसुक दर्शन में होता है कि जिस दर्शन से, यानी जो हम जिस टीवी देखते हैं या कुछ जिससे कि हमारे भीतर क्लेश उत्पन्न हो, उसको विसुक दर्शन करते हैं, तो इससे वो विरत रहते हैं। उसी प्रकार जो माला है, जैसे फूल की माला हो चाहे अलंकार की माला हो, तो ये माला, गंध, आ, कोई भी लेपन हो, आ, उसको धारण करने से या अपने शरीर को मंडित करने से अरहंत जन सदा के लिए विरत रहते हैं। आज के इस uposath के दिन और इस रात के समय में भी मैं भी आ, इस प्रकार नच्च गीत वादित विसुक दर्शन माला गंध विलेपन धारण मंडन विभूषण ठान, यानी ये सारी बातों से विरत रहने की शिक्षा ग्रहण करूंगा। इस प्रकार की शिक्षा ग्रहण करने से मैं उन अरहंतों का अनुकरण करने वाला बनूंगा और इस प्रकार अरहंतों का अनुकरण करता हुआ मैं ये शील uposath परिपूर्ण करूंगा। आठवां शील है, आठवां अंग है अरहंत जन सदा के लिए ऊंचा शयन, यानी उच्च आसन या शयनासन का उपयोग नहीं करते, उससे विरत रहते हैं। तो मैं भी इस आज के इस uposath दिन और इस रात के समय में उच्च आसन या शयनासन का उपयोग करने से विरत रहूँगा और इस प्रकार विरत रहते हुए मैं उन अरहंतों का अनुकरण करने वाला बनूंगा और इस प्रकार अरहंत का अनुकरण करते हुए मैं ये मेरा uposath शील परिपूर्ण करूंगा। इस प्रकार वो अष्टांग uposath शील धारण करता है। इस आठवें शील के बारे में मैं थोड़ा सा कुछ बताऊंगा। कुछ लोगों ने प्रश्न पूछा था क्या हम कुछ छोटे से ऊंचा आसन, मतलब कोई लकड़ी का कोई तख्त हो तो वो ऊंचा आसन बनता है क्या? लकड़ी से बना हुआ जो आ, मंच है या तख्त है वो ऊंचा आसन नहीं बनता, उसके ऊपर सो सकते हैं, बैठ सकते हैं। और साधारण रूप से हम जो चटई उपयोग करते हैं वो भी ऊंचे आसन नहीं बनती, लेकिन बाकी सारे uposath बाकी ऊंचे आसन बन सकती हैं। यानी जो महार्घ आसन होता है जिससे बैठ बैठने के बाद मिद्ध सुख यानी स्पर्श सुख महसूस होता है या प्रमाद उत्पन्न हो सकता है, तो ऐसे आसन से विरत रहना चाहिए। तो इस प्रकार इन आठ अंगों से युक्त जो व्यक्ति शील ग्रहण करता है, यानी उसे अष्टांग uposath शील कहते हैं। ये अरहंतों का नित्य जीवन उस uposath के दिन में धारण करने के कारण ये अष्टांग आर्य uposath कहलाता है। तो हमारे भारत में अधिकतर लोग इसी uposath, इस प्रक्रम से uposath धारण करते हैं। तो मैंने ये जितने भी uposath के बारे में बताया है, उसके शुभ परिणाम को बताया है, उसको समझते हुए अपने जीवन में uposath धारण करें, उसका शुभ परिणाम कितना है सोच नहीं सकते। भगवान ने इस अष्टांग uposath या उप-, आर्य uposath पालन करने के शुभ परिणाम को बहुत तरह से, अ, बताया है, महत्व फलदायी बताया है, उसके फल को प्रमाण नहीं कर सकते इसे बताया है। लेकिन कुछ फलों को इस तरह से भी बताया है कि जैसे कोई इस भगवान के समय में इस पूरे भारत में सोलह जनपद थे, कोई व्यक्ति इन सा-, सभी सोलह जनपदों का कोई अधिपति राज्य हो, राजा हो, तो वो कितने सुखी बन सकता है। तो भगवान बुद्ध कहते हैं वो इतना सुख भी इस एक दिन के आर्य uposath के एक कौड़ी के मोल के बराबर, यानी एक उसके सोलहवें भाग के भी बराबर नहीं है। वो तो बहुत कृपण है, बहुत छोटा सा है, क्यों, क्योंकि एक दिन का आर्य uposath का जो सुख है उसका परिणाम है वो तो महाफलदायी है, उसके कई गुना है। भगवान आग-, क्योंकि भगवान आगे कहते हैं क्योंकि इस आर्य uposath का धारण करने वाला, अष्टांग uposath धारण करने वाला व्यक्ति जो छह देवलोक हैं, चाहे चातुमार्य देवलोक है, तावतीस है, याम देवलोक, तुषित देवलोक, निर्माण रति, परिणमित वश्वर देवलोक, इन छह देवलोक में से किसी भी लोक में वो जा सकता है। इस छह देवलोक में से सबसे कम, आ, नीचे वाले देवलोक का भी आयु प्रमाण अगर कहा जाए तो वो भी बहुत लंबा है, क्योंकि ऐसे, आ, मापा जा सकता है तो मनुष्य, आ, लोक, आ, लोक का जो आयुष्य है, आ, वर्ष है, उसकी गणना, गणना से पचास वर्ष का एक दिन होता है, और इस पचास वर्ष का एक दिन से तीस दिन का एक, एक महीना होता है, और बारह महीनों से उसी एक महीने से बारह महीने से, आ, एक वर्ष होता है, और इसी एक वर्ष से पाँच सौ, पाँच, पाँच सौ वर्ष का आयु प्रमाण उन देवताओं का होता है उपासकों। तो इस प्रकार आर्य अष्टांग uposath शील पालन करने के बहुत सारे शुभ परिणाम हैं। तो इस शुभ परिणामों का ये भी महत्वफल, ये शुभ परिणाम है कि वह व्यक्ति हो सकता है कि इस uposath शील पालन से चाहे ये चातु महाराज देवलोक में उत्पन्न हो सकता है, तावतिस देवलोक में, तुषित देवलोक में, या उससे भी ऊपर के देवलोक में उत्पन्न हो सकता है। इसीलिए भी भगवान बुद्ध कहते हैं ये आर्य अष्टांग uposath शील, आ, का पालन कर दिया, uposath शील पालन करने का जो पुण्य है या उसका सुख विपाक है उसको मापा नहीं जा सकता, उसका बहुत बड़ा प्रमाण है। उसके लिए एक भगवान एक, आ, उदाहरण बताते हैं। इस, आ, सूरज की रोशनी में जितने भी धन हैं, चाहे वो मनुष्य लोक का हो चाहे देवलोक का, जितना भी धन है उसके अंतर्गत आने वाला धन, वो धन भी, वो ऐश्वर्य सुख भी इस एक दिन के आर्य uposath के यानी सोलहवें के भाग के बराबर, एक करोड़ के मोल के अंश के बराबर भी नहीं है। तो इससे भी हम समझ सकते हैं कि यह अष्टांग uposath शील पालन करना कितना लाभदायी है। इसलिए भी उपासक को इसका महत्व समझते हुए उसका पालन करे, उसका उपोसथ के कम से कम महीने में चार दिन उपोसथ का अनिवार्य पालन करे, चाहे पुरुष हो चाहे आ, महिला हो। हम सबको सुख शांति प्रिय है, हम सभी लोग सुख की कामना करने वाले हैं। अगर अगर हम हमें दुख अप्रिय है और दुख से भय लगता है तो ये सुख का विपाक देने वाला अष्टांग उपोसथ, आर्य उपोसथ पालन करें, इसे बहुत मंगल होगा, बहुत कल्याण होगा। तो ये धर्म देशना आप सभी को भी आर्य उपोसथ पालन करने में प्रेरणादायी बने करके मैं मंगल कामना करता हूँ और आशीर्वाद करता हूँ। सबका मंगल हो। नमो बुद्धाय।